करे ले बियाह जिंदगी कर देनी बर्बाद
शुरुआत जिस दिन से केस हुआ उसी टाइम से मारपीट, टॉर्चर। आप हमको शादी के लिए बोले तब तो हम आपके साथ रहे, आप नहीं बोलते।
कितने साल रही है आप Raushan Rohi?
दो साल पहले रहे और एक साल इधर गया।
ऐसा ही प्यार करबौ बन के घरवाली।
क्यों बोले कि शादी करेंगे? उनके फैमिली भी तो इसमें शामिल थे ना। घर आना जाना, हम लड़की को बहू मानते हैं, ऐसे आप छोड़ रहे थे।
क्या बोला रौशन?
तीन महीना आप, आप छीछा लीदर करके रख दिए पूरा।
कर दे तू के हम ले ले बहु लगे।
टॉर्चर करना, मेरे पास वो वीडियो भी सोशल मीडिया पे भी चल रहा है। मारपीट करना, बेइज्जती करना,
थाना पुलिस कोर्ट कचहरी के दे देनी सवाद गे।
वो फालतू लोग का, वो फालतू लोग हैं। अब वो लोग क्या बोल रहे नहीं बोल रहे, उससे हमको कोई लेना देना नहीं है।
उ रंगदार कोई सन जे गेलौ नहीं जे लगे।
इतना वो नीच इंसान है, जिस इंसान का ये नाम लिए, उस घटिया इंसान का तो मन नहीं करता कि हम नाम लें, इतना वो।
मगही के गायक raushan rohi और Kiran Singh का मामला लगातार सुर्खियों में है और raushan rohi का नया ठिकाना Beur जे/ल है। हमारे साथ बात करने के लिए Kiran Singh है। मैम, जिस प्रकार से ये लगातार मामला हुआ, जिस प्रकार से मारपीट की जाती थी, जो बातें आई, जो वीडियो सामने आया, तो कहीं ना कहीं शर्मसार कर देने वाली घटना थी। और किस प्रकार से आपको टॉर्चर किया जाता था raushan rohi के द्वारा, आप नाबालिग भी थी, इस घटना की शुरुआत कैसे?
शुरुआत जिस दिन से केस हुआ उसी टाइम से मारपीट, टॉर्चर, कॉम्प्रोमाइज करो, हमको बेल करवाओ, यही सब हो रहा था।
इस पूरे वाक्य की बात कर ली जाए तो किस प्रकार से raushan rohi से आपकी मुलाकात थी, उस समय उम्र क्या थी और किस प्रकार से आपको जाल में फंसाया गया, क्या कुछ पूरा वाक्य है?
उस टाइम मेरा एज होगा पंद्रह सोलह। दो हज़ार बाईस से हम लोग का शुरुआत हुआ है।
कहाँ मुलाकात हुई थी, पूरी घटना विस्तार से।
शूटिंग पे, शूटिंग पे हुई थी। तब से हम लोग की बातचीत सब शुरू हो गई।
फिर क्या हुआ, जिस प्रकार से लगातार आरोप लगाए गए,
फिर वो शादी, नहीं नहीं आरोप नहीं लगाए, जो बात है वो सच्चाई बताएँ।
क्या घटना हुई थी, क्या सच्चाई है, किस प्रकार से ये पूरा बिगड़ते चला गया?
आप देखिए, बिगड़ उस टाइम से गया कि शादी की बात आई तब से। आप हमको शादी के लिए बोले तब तो हम आपके साथ रहे, आप नहीं बोलते।
कितने साल रही है आप raushan rohi?
दो साल पहले रहे और एक साल इधर गया।
एक साल इधर। जब raushan rohi के साथ रहने लगी तो क्या, अ, वो बोला था कि हाँ हम शादी करेंगे, और उसके बाद जब आप शादी करने के लिए बोलने लगी तो क्या उधर से
वो इनकार करने लगे थे कि हम नहीं करेंगे। आप लोग को ये मैटर पता होगा जो दस महीना ग्यारह महीना पहले जो ये मैटर हुआ है, उसी टाइम मैंने केस किया।
नाबालिग भी तो थी।
तो उनकी गलती भी है ना, वो क्यों हमको रखें, क्यों बोले कि शादी करेंगे? उनके फैमिली भी तो इसमें शामिल थे ना। घर आना जाना, हम लड़की को बहू मानते हैं, गांव समाज के बीच में आप रखी हमको साथ में बहू के तौर पे, सब चीज़ की, क्यों?
raushan rohi के घर जाती थी आप, उनके माता पिता सबसे मुलाकात।
हाँ, उनके पिताजी भी इंटरव्यू दिए हुए हैं कि बहू मानते हैं।
लेकिन आखिर क्या कारण रहा कि कमिटमेंट करके raushan rohi फिर अपने वचन से पलट गया? किस प्रकार से कई कई और लड़कियों से उसके साथ संबंध थे?
बहुत सारे लड़कियों से अफेयर था उनका। केस करने के बाद ऐसे आप छोड़ रहे थे, तीन महीना आप, आप छीछा लीदर करके रख दिए, पूरा बेइज्जती करके रख दिए, बेइज्जती करके रखे, ठीक है।
क्या बोला रौशन? हम्म।
केस करने के बाद आप तैयार हो गए, रखेंगे ये करेंगे, तो उसके बाद भी आप ऐसा क्यों किए, क्यों मारपीट कर रहे थे?
कहाँ शादी हुई फिर केस करने के बाद आप
वो शादी क्या चार कमरे में शादी माना जाता है?
फिर रहने लगी आप?
हम्म, साथ में रखें वो हमको, फिर से शादी करेंगे।
फिर उसी तरह का लक्षण रहा।
हाँ वही, हाँ, मारपीट टॉर्चर करना, मेरे पास वो वीडियो भी सोशल मीडिया पे भी चल रहा है। मारपीट करना, बेइज्जती करना, बहुत इंसान वैसे कुत्ते को भी नहीं रखता, कुत्ते से भी लगाव हो जाता है इंसान को।
लेकिन जिस प्रकार से तमाम बातें आ रही है, कई लोग आप पे आरोप लगा रहे हैं कि आपकी पहले भी शादी हो चुकी है, इस तरह की जो बात है, एक बच्चा है, इसमें कितनी सच्चाई है?
हम भी आपके बारे में भी सुने हैं कि आपका पहले से ऑलरेडी पांच शादी हो चुका है, लोग आपके बारे में भी बोल रहे हैं।
अब raushan rohi जेल में है।
नहीं नहीं, आप जो सवाल जवाब किए उस पर आप आइए ना। raushan rohi जेल में वो सबको पता है। आपने बोला आरोप हम आप पे भी लगा रहे हैं, बोलिए इसमें सच्चाई है कि आपके पास शादी हो चुकी है?
नहीं, ये आरोप जो लगाया गया है मैडम, नहीं तो जो सच रहेगा, सच को आज किस बात का?
तो कैसे हम कैसे इस चीज़ को ये करें, किस इस चीज़ पे हम कितना टिप्पणी, वो फालतू लोग का, वो फालतू लोग हैं, अब वो लोग क्या बोल रही है नहीं बोल रही उससे हमको कोई लेना देना नहीं है।
अब अच्छा,
प्रूफ पे बात की है आप लोग से, माँ बाप का फोटो दिखाना तो हम भी आपके माँ बाप का फोटो दिखा सकते हैं लाकर गांव समाज से।
एक आखिरी सवाल है, जिस प्रकार से जो वचन दिया था, जो रिश्ता निभाना चाहिए था, एक पति का काम होता है कि रिश्ता निभाए, सात जन्मों का बंधन होता है, शादी हो, वो, वो प्यार हो, लेकिन जिस प्रकार से आपके साथ घटना हुई, अब वो जेल चले गए, क्या आगे भविष्य में इस तरह का लगता है कि कुछ कंप्रोमाइज वगैरह ऐसा?
नहीं नहीं, अब क्या होगा, क्या चाहते हैं?
क्या चाहती हैं अब आप? raushan rohi को क्या सजा मिले?
सजा हो। मेरे साथ अच्छा काम करके गए थे क्या वो? आप ही बताइए, हम आपसे ही पूछते हैं, वो मेरे साथ अच्छा करके गए हैं क्या?
अमूमन देखा जाता है किरण जी कि इस तरह की घटनाएं जब होती है तो लड़कियां फ्रंट पे आके नहीं बोलती है, लेकिन आपने हिम्मत जुटाया।
हम्म, तो क्यों नहीं बोले? सबकी तरह डर के घर में बंद हो जाएं, सुसाइड कर लें, फांसी लगा लें, गंगा जी में डूब जाएं, जहर खा लें, क्यों?
इस घटना के बाद प्रेशर लगातार कॉल या धमकियाँ,
हम्म, सब लोग दे रहे हैं, दे रहे हैं, उसके टीम के जो चमचे लोग हैं वो लोग दे रहे हैं, मरवा देंगे, जहाँ मिलोगी गोली मार देंगे, तो ठीक है मारो ना।
एक बिट्टू है, उसकी क्या भूमिका?
जो कहा जाता है ना कि एक होता है पत्ता तोड़ता है इंसान, ठीक है, वो पत्ता नहीं तोड़ता, वो डायरेक्ट जड़ उखाड़ के फेंकने वाला वो इंसान है जिसका आप नाम लिए।
पूरी घटना में माना जाए कि जो भी विवाद हुआ, जो तमाम तरह की समस्याएं आई, जिस तरह से आपके साथ जो भी किया, उसकी भूमिका मुख्य है सबसे ज़्यादा।
हम्म, बहुत शुरू से आके तुमको बर्बाद कर दिया वो इंसान। क्यों मेरे लाइफ में आया? खुद भी तो गांव में अपना रह सकता था। उसके गांव वाले लोग को हम बोल रहे हैं वो बहुत घटिया और नीच इंसान है, वो जो दिखाता है वो है नहीं, इतना वो नीच इंसान है। जिस इंसान का ये नाम लिए, उस घटिया इंसान का तो मन नहीं करता कि हम नाम लें, इतना वो नीच वाला काम किया ना, आजीवन कभी खुश नहीं रहेगा, मेरा बद्दुआ लगेगा उसको।
देखिए, सीधे तौर पे Kiran Singh जी थे, raushan rohi के साथ इनका जो मामला चल रहा था, अब raushan rohi Beur जे/ल में है और जिस प्रकार से कहीं ना कहीं इनके साथ अन्याय किया गया और इन्होंने सीधे तौर पे कहा है कि हमने कानून का दरवाज़ा खटखटाया, हमें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में raushan rohi को कड़ी सज़ा मिलेगी। सहयोगी अनिल के साथ रोहित यादव, darsh news पटना।